संरक्षक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत के सुझाव के अनुसार आज जिले के 330 केंद्रों पर महिलाओं के लिए विशेष टीकाकरण अभियान चलाया गया। जिले में जबरदस्त प्रतिक्रिया मिली है और मंगलवार शाम पाँच बजे तक बाईस महिलाओं का टीकाकरण किया जा चुका है।
टीकाकरण अभियान में आज एक बड़ी उपलब्धि हासिल हुई। corona से लड़ने के लिए मेन पावर को बचाना होगा। इस लिहाज से आज का टीकाकरण अभियान काफी सफल रहा है। अभियान का उद्देश्य महिलाओं के जीवन को सुरक्षित बनाना है, क्योंकि पुरुषों की तुलना में महिलाओं के टीकाकरण की संभावना कम होती है और तीसरी लहर में छोटे बच्चों पर corona का विशेष प्रभाव पड़ता है। यह अभियान आज nagpur जिले के 330 टीकाकरण केंद्रों पर लागू किया गया। इसमें nagpur शहर के एक सौ छियासठ टीकाकरण केंद्र शामिल हैं। नगर निगम क्षेत्र में बारह हजार तीन सौ तिरसठ और ग्रामीण क्षेत्रों में नौ हजार आठ सौ छियासठ महिलाओं का टीकाकरण किया गया। महिलाओं में गर्भवती माताओं और महिलाओं के टीकाकरण अभियान को लेकर विशेष प्रतिक्रिया रही। इस टीकाकरण अभियान की योजना को लेकर अभिभावक मंत्री नितिन राउत की अध्यक्षता में हुई बैठक में संभाग आयुक्त प्राजक्ता लंबागारे वर्मा, कलेक्टर विमला आर, मुख्य कार्यपालन अधिकारी योगेश कुंभेजकर, नगर आयुक्त राधाकृष्ण बी, इन वरिष्ठ अधिकारियों द्वारा टीकाकरण की सावधानी पूर्वक योजना बनाई गई। जिले में टीकाकरण में तेजी लाने और लोगों को टीकाकरण के लिए प्रोत्साहित करने के लिए प्रशासन द्वारा पहल की जा रही है। महिला स्वयं सुरक्षित होगी तो पूरा परिवार सुरक्षित रहेगा और समाज भी सुरक्षित रहेगा। इसी दृष्टि से इस विशेष अभियान की योजना बनाई गई थी। मंगलवार का दिन महिलाओं के लिए खास रहा। अभियान में बड़ी संख्या में घर में काम करने वाली महिलाएं, सरकारी दफ्तरों में काम करने वाली महिलाएं, मजदूर, कामगार, गृहिणियां शामिल हुई। अभियान में जिले भर से महिला स्व सहायता समूह, महिला संगठनों, विभिन्न स्थानों पर कार्यरत महिला आयोजकों, सभी महिलाओं ने हिस्सा लिया। जिला कोविड स्टाफ फोर्स के निर्देशानुसार सरकारी कार्यालयों में भी टीकाकरण अभियान में तेजी लाई गई है। इसके पहले चरण में 17 सितंबर को जिला परिषद में इकसठ अधिकारियों कर्मचारियों का टीकाकरण किया गया। यह साबित हो चुका है कि टीकाकरण ही corona से बचाव का एकमात्र वैज्ञानिक तरीका है। टीकाकरण के लिए अभिभावक मंत्री doctor Nitin Raut special pioneer रहे। nagpur और अमरावती संभागों में नागरिकों के टीकाकरण के लिए ऊर्जा विभाग की महाराष्ट्र स्टेट ट्रांसमिशन कंपनी की सामाजिक जिम्मेदारी के तहत हाल ही में 20 अगस्त को 200 टीकाकरण वाहनों को स्थानांतरित किया गया था। जिले में कुल चौंतीस लाख अड़तालीस हजार नागरिकों का टीकाकरण किया जा चुका है। पहली खुराक लेने वालों की संख्या चौबीस लाख तिरासी हजार, जबकि दोनों खुराक लेने वालों की संख्या नौ लाख चौसठ हजार है। nagpur जिले में कुल सोलह लाख तिरालीस हजार महिलाओं का टीकाकरण किया गया है, जबकि अठारह लाख तीन हजार पुरुषों को टीका लगाया गया है। nagpur शहर में 19 सितंबर तक उन्नीस लाख ग्यारह हजार लोगों का टीकाकरण किया जा चुका है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ अभिषेक पानसे की रिपोर्ट।